बिहार SSC BPSC का जो सार संग्रह चल रहा है 2001 का, सोच रहा हूँ दिन में 2 वीडियो 3 वीडियो अपलोड कर दूँ कि आपको जल्दी से जल्दी ये मिल जाए। आपको आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। और फिर सोच रहा हूँ कि नया जो सार संग्रह लाने वाला प्लेटफॉर्म का वो भी करवा दूँ, तो आप सब्सक्राइब और लाइक करेंगे, सपोर्ट करते रहेंगे। तो चलिए फास्ट चलते हैं, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन। भारत का राजभाषा क्या है? तो हिंदी है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। राजभाषा अगर पूछेगा तो। राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है होती है? तो 250 होता है, याद रखिएगा 2001 के हिसाब से चल रहा है। आगे सवाल है कि भारत में मतदाता होने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? तो याद रखिए 18 वर्ष, 18 वर्ष में है मतदाता देने का, वोट देने का अधिकार है, अभी चल रहा है वोटिंग। भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो 11 हैं, याद रखिएगा 11 कर्तव्य हैं मौलिक कर्तव्य। एक राज्य में मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करेगा। जैसे ही राज्य की बात होगी तो मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री की बात होगी तो राष्ट्रपति नियुक्त करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो सदस्य भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं वो क्या करते हैं? संसद होते हैं, याद रखिएगा। क्या होते हैं? संसद होंगे, जब भी होंगे संसद होंगे, बाहरी बात को इग्नोर करेगा। मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? 33 है, अब एक बढ़ गया है, ठीक है, 33 है, याद रखिएगा। आगे सवाल है विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में रेलवे जोन की संख्या कितनी है? तो 18 जोन हो गया है, अब के हिसाब से 1-2 जोन बढ़ चुका है, लेकिन अभी उसे सरकारी तहत से महत्व नहीं मिला है। कोच्चि बंदरगाह कहाँ अवस्थित है? तो पश्चिम तट पर अवस्थित है, आप जानते हैं कोच्चि बंदरगाह। आगे सवाल है महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो 1859 में हुआ था, याद रखिएगा, 1869 में हुआ था, याद रखिएगा। रोजगार समाचार कहाँ से प्रकाशित होता है? तो दिल्ली से होता है, आप जानते हैं। गाइड पुस्तक के लेखक कौन है? तो R.K. Narayan है, देख सकते हैं। आगे चलेंगे, समझौता एक्सप्रेस किन दो देशों के बीच हुआ था? समझौता एक्सप्रेस हमारा भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था, लेकिन सफल नहीं रहा था। छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी कहाँ है? रायपुर है। इस तरह का छोटा छोटा क्वेश्चन दे देता है। बिहार में समवर्ती राज्यों की संख्या कितनी है? तो 3 है, हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार के अधिकांश भाग किस मिट्टी से आच्छादित होता है? तो कछारी मिट्टी से आच्छादित होता है, ये आप जानते हैं। आगे सवाल है गंडक किसकी सहायक नदी है? तो गंगा की सहायक नदी है, आप देख सकते हैं। आगे सवाल है किस शहर में पहला इस्पात कारखाना स्थापित है? जमशेदपुर में स्थापित है, मतलब <laughs> जमशेदपुर में है। भारत में रबड़ उत्पादन में अग्रणीय राज्य कौन है? तो केरल है। ये भारत खुद बनवाया था, याद रखिए, भारत के लोग बनाए थे। आगे सवाल है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुआ था? तो 1761 में हुआ था। पहला हुआ था 1526 में, दूसरा हुआ था 1556 में, है ना, देख सकते हैं। या तो क्या तीसरा 1761 में। चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो पाटलिपुत्रा है, हमेशा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के लौह पुरुष के रूप में किनको जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? सुल्तान महमूद ने किया था। सिर्फ सुनते जाइए। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते हैं? तो पशुपति की पूजा करते हैं। आगे सवाल है कि आदि मानव ने सर्वप्रथम क्या सीखा? आग जलाना सीखा था आदि मानव ने, याद रखिएगा। मुगल वंश के संस्थापक जो हैं कब हुए, मतलब मुगल वंश का स्थापना कब हुआ ये पूछ रहा है, सॉरी 1526 ईस्वी में हुआ था। आप जानते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, इसी के समय हुआ था और बाबर जीत गया था, इब्राहिम लोदी हार गया था, लोदी वंश का अंत हो गया था। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कपिलवस्तु जो है कहाँ स्थित है? तो नेपाल में है। आप कपिलवस्तु के कौन से ग्राम में? लुम्बिनी ग्राम में। अशोक किनके पुत्र थे? तो बिंदुसार के पुत्र थे, आपको पता है। और बिंदुसार किनके पुत्र थे? चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे। आगे सवाल है, विख्यात लेखक प्रेमचंद का मूल नाम क्या है? धनपत राय नाम था इनका, याद रखिएगा। प्रेमचंद का दूसरा नाम अगर आपसे पूछे तो धनपत बता दीजिएगा। सारे जहां से अच्छा, सारे जहां से अच्छा गीत किसने लिखा है? तो इकबाल ने लिखा था, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि रिच स्केल से किसको मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता हम लोग मापते हैं जब भी नापते हैं। आगे सवाल है कि भारत राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन है? WC Banerjee हैं, WC Banerjee हैं प्रथम अध्यक्ष। अगर संस्थापक पूछे तो AO Hume को बोला जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आप पढ़े होंगे अभी, अगर बिहार पुलिस का दे रहे होंगे उसमें, तो सोचिए प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन उठाएगा नहीं, तो कब हुआ था? 1885 में हुआ था, याद रखिएगा। आगे चलिएगा, बाहरी आवाज़ों को इग्नोर करते चलेंगे। कौन अम्लीय वर्षा पैदा करती है? तो सल्फर डाइऑक्साइड अम्लीय वर्षा पैदा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपट्टी पर सर्वाधिक उपलब्ध अधातु कौन सा है? सिलिकॉन जो है सबसे जो है अधातु जो है सर्वाधिक उपलब्ध है, अधातु है, याद रखिएगा। किसकी उत्पादन में वृद्धि को श्वेत क्रांति कहते हैं? तो दूध को श्वेत क्रांति के नाम से जानते हैं। विटामिन B1 की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। हैजे के रोगाणु को कौन फैलाता है? तो याद रखिएगा घरेलू मक्खी, अगर घरेलू मक्खी है वही हैजा फैलाता है। आलू को कौन सा भाग खाया जाता है? तो आलू का कौन सा भाग? तना खाएंगे हम लोग। आगे सवाल है, कोशिका की अवधारणा किसने की? तो रॉबर्ट हुक ने की थी, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि जख्मों के शीघ्र भरने में सहायक होने वाली विटामिन का नाम विटामिन सी है। सी से हम लोग को जख्म जल्दी भरता है। सुप्तावस्था मतलब नींद में रहने वाला में मनुष्य का रक्तचाप क्या होता है? सोते समय तो गिर जाता है रक्तचाप, हमेशा याद रखिए, शांत हो जाता है। मांसपेशियों में मुख्यतः कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तो मायोसिन प्रोटीन पाई जाती है, हमेशा ध्यान रखना है। आगे सवाल है कि एक लड़का अपने पिता से विरासत में कौन सा गुणसूत्र प्राप्त किया? तो 22 + 22 प्राप्त करेगा, याद रखिएगा 22+। आगे देखिएगा कौन सा जो है लाभदायक कृत्रिम है? तो केचुआ जो है लाभदायक कृत्रिम है। आगे सवाल है, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि स्वामी ग्रंथि कहलाती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि कहलाती है, याद रखिएगा। आगे सवाल है, कौन सा भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? तो मोर है, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे सवाल है, एक अश्व शक्ति किसके समान है? तो 746 W के समान है, याद रखिएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया? तो टाइमस अल्वा एडिसन ने किया था। आगे सवाल है कि किसने गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत खोजा? तो न्यूटन ने खोजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो धार्मिकता की खोज किस किस वैज्ञानिक ने की? तो हेनरी बेकरेल ने की थी, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि एक तत्व एक तत्व के समस्थानिक में क्या होता है? तो प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, हमेशा ध्यान रखिएगा। कौन सा ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है? तो पेट्रोलियम है, हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम अंतरिक्ष यान किस देश से भेजा गया? तो सोवियत संघ है, ठीक है, सोवियत संघ मतलब रूस के द्वारा भेजा गया था। आगे सवाल है कि अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो कल्पना चावला थी। आगे सवाल है कि ध्वनि की गति सर्वाधिक किसमें होती है? तो ठोस में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी पदार्थ केवल एक तत्व से निर्मित होता है? तो हीरा जो है एक तत्व से निर्मित होता है। कौन सा जो है सबसे लचकदार होता है? तो रबड़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो कार्बनिक जिसे डेटिंग कहते हैं, तिथि जो है निर्धारण पद्धति का उपयोग किसकी आयु निर्धारण करने के लिए होता है? मतलब पता लगाने के लिए जीवाश्म का, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस तिथि को मनाते हैं? 28 फरवरी को मनाते हैं। परिशुद्ध शून्य किसके समान होता है? तो -273.73 कितना 73.15 डिग्री सेल्सियस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली के बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है, हमेशा जानते हैं। जंग रोधी इस्पात का निर्माण किस धातु में लोहा मिलाकर किया जाता है? तो निकेल में किया जाता है। कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम हाइड्रोक्लोराइड है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिन के समय वृक्ष कौन से गैस उत्सर्जन करता है? तो ऑक्सीजन उत्सर्जन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा प्रोटीन का समृद्धतम स्रोत है? सोयाबीन। सोयाबीन में याद रखिएगा सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश उपजाता है। तापमापी में पारा क्यों प्रयोग किया जाता है? तो गर्म होने पर अधिक फैलता है, इसलिए किया जाता है। सूरज मूल रूप से किससे बना है? तो हाइड्रोजन से बना हुआ है, इसलिए नाभिकीय संलयन होता है। बताइएगा बिग बैंग सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है? तो ब्रह्मांड का उद्भव का। कौन से रंग सूर्य के वर्ण क्रम को नहीं होता है? तो अवरक्त जो है नहीं होता है सूर्य से संबंधित है, ऐसे क्वेश्चन बनेगा। कौन सी गैस पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी किरणों से बचाते हैं? तो ओजोन गैस बचाते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो जरूर से जरूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो दिन में 4 या 5 वीडियो अपलोड कर देंगे, 5 से 6 मिनट या 10 मिनट तक। Bye bye, tata.